जिले में शुक्रवार 935 सैंपल की जांच रिपोर्ट में से एक सौ दो कोरोना से संक्रमित मरीजों की पहचान हुई। पाली 28 अगस्त। जिले में शुक्रवार 935 सैंपल की जांच रिपोर्ट में से एक सौ दो कोरोना से संक्रमित मरीजों की पहचान हुई है। अब तक कुल चार हजार दो सौ अट्ठानवे कोरोना पॉजिटिव में से तीन हजार चार सौ इक्यानवे लोग स्वस्थ हो चुके हैं। वर्तमान जिले में सात सौ सत्तावन केस एक्टिव हैं। शुक्रवार को रानी उपखंड क्षेत्र में एक व्यक्ति की मृत्यु कोरोना से हुई है। जिले में अब तक 50 व्यक्तियों की मृत्यु कोरोना महामारी से हो चुकी है। जिला कलेक्टर अंशदीप ने बताया कि शुक्रवार को एक सौ दो पॉजिटिव केस आए हैं, जिनमें पाली शहर में सत्रह, पाली ग्रामीण में दो, सोजत में सात, देसूरी में तेरह, रायपुर में ग्यारह, जैतारण में पाँच, मारवाड़ जंक्शन में पाँच, बाली में उनतीस, सुमेरपुर में सात तथा उपखंड क्षेत्र रानी में छह सैंपल की रिपोर्ट कोरोना पॉजिटिव आई है। शुक्रवार को रिकवरी के बाद तिहत्तर लोगों को अस्पताल से छुट्टी दे दी गई है, जिसमें पाली शहर से तैंतीस, रोहट से एक, सोजत से पंद्रह, देसूरी से तीन, रायपुर से चार, मारवाड़ जंक्शन से एक, बाली से दस, सुमेरपुर से छह व्यक्ति को रिकवरी के बाद अस्पताल से छुट्टी दे दी गई है। अब तक तीन हजार चार सौ इक्यानवे व्यक्तियों को रिकवरी के बाद अस्पताल से छुट्टी दी गई है, जिनमें पाली शहर से नौ सौ उनासी, पाली ग्रामीण से एक सौ पचास, रोहट से एक सौ सड़सठ, सोजत से तीन सौ तैंतालीस, देसूरी से दो सौ उनसठ, रायपुर से एक सौ पचहत्तर, जैतारण से तीन सौ इकतीस, मारवाड़ जंक्शन से एक सौ तिरासी, बाली से दो सौ बहत्तर, सुमेरपुर से चार सौ अट्ठावन एवं रानी उपखंड क्षेत्र से एक सौ चौहत्तर व्यक्तियों की रिकवरी के बाद छुट्टी दे दी गई है। जिले में शुक्रवार को चार सौ सैंतालीस सैंपल लिए गए हैं, जिनमें पाली शहर के एक सौ तिहत्तर, पाली ग्रामीण के दस, सोजत से उनचास, देसूरी से तिरपन, रायपुर से छब्बीस, मारवाड़ जंक्शन के अठहत्तर तथा रानी उपखंड क्षेत्र से अट्ठावन सैंपल लिए गए हैं। उन्होंने बताया कि जिले में अब तक कुल इक्यानवे हजार छह सौ तिहत्तर सैंपल लिए जा चुके हैं तथा चौरासी हजार तीन सौ एक सैंपल की रिपोर्ट नेगेटिव है। वर्तमान में एक हजार चार सौ चौसठ सैंपल की रिपोर्ट आना बाकी है। उन्होंने बताया कि पाली जिला अस्पताल में तैंतीस, सोजत अस्पताल में आठ तथा विभिन्न कोविड केयर सेंटर में एक सौ उन्नीस मरीज वर्तमान में भर्ती है। इसके साथ पाँच सौ बयालीस मरीज होम आइसोलेट है।